वो अगर सचिन कहता है कि भाई मेरी पत्नी है, भाई तू इसका कोई मैरिज सर्टिफिकेट दिखा दो, मैं बाइट पे आना बंद कर दूंगा अगर तू मैरिज का मैरिज सर्टिफिकेट दिखा दो अपना।
हाँ। हाँ। हम्म, हम्म।
कह रहा है नेपाल में शादी करी, अरे हम नेपाल की शादी को मान्यता नहीं रखते। भारत में सात फेरे हिंदू रीति रिवाज से जब सात फेरे पे लेगा, सबसे पहले गुलाम हैदर को तलाक देना पड़ेगा, उसके बच्चे देने पड़ेंगे, उसके बाद सचिन के साथ रहे, हिंदू बन आराम से रहे, हमें कोई दिक्कत नहीं।
सही बात।
सूर्य वर्मा को तो कोई बिल्कुल ही दिक्कत नहीं, मैं तो शादी में भी आ जाऊंगा।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और मैं तो कहूँगा भाई एपी सिंह अपना वो तुम्हारा जीजा है, कौन सचिन, भाई उसकी तो बहन है, तो वो सचिन उसका जीजा हो गया ना भाई, नाते से जीजा ही बना, तो अपने जीजा मैं कहता हूँ उसको भी उसका मामा बनेगा, ठीक है ना, वो रहे ना उसके, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हाँ। हम्म, हम्म।
हाँ तो अच्छी बात है, अब ऐसे जीजा बना रहा है, ऐसे मामा बन रहा है, अच्छी बात है।
हम्म। हम्म।
लेकिन क्या है, गुलाम हैदर का भी पक्ष रखो ना, वो कहता अभी तो उसका तलाक हो गया था, बातों से नहीं होता, कानून का जब डंडा चलता ना, अच्छे अच्छे बीस बीस साल पुराने केस उखड़ जाते हैं।
हम्म। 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 हाँ, हाँ, सही बात है।
ये एपी सिंह को ही पता है। एपी सिंह अगर चार बच्चों को सीमा हैदर को कोर्ट में पेश करके दिखा दे, अगर गुलाम हैदर आता है चार बच्चों को और सीमा को, तुरंत जेल जाएंगे, सचिन भी जाएगा, ठीक है, सीमा भी जाएगी, चार बच्चे थी।
हम्म। हम्म।
मैं कह, मैंने उनको कहा देखिए जिस तरह से दो देशों की बात कर रहे हैं, दो देशों को बीच भड़काने की बात कर रहे हैं, दो देशों को तोड़ने की बात कर रहे हैं, हम हम प्यार चाहते हैं, हम दो देशों में प्यार चाहते हैं, हिंदू मुस्लिम सिख।
हाँ। हाँ।
हमारे देश में तीस करोड़ मुस्लिम भाई हैं, हमारे मित्र नहीं है क्या?
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
ये अगर पाकिस्तान की बात आती तो पाकिस्तान के लोग भी हमसे प्यार करते और भारत के लोग भी प्यार करते हैं, ऐसी बात नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
कल तनवीर भी थे और वहाँ पे एक अरशद भाई साहब भी थे, वो भी चैनल पे थे, और मैं एक और चैनल पे भी आया था, तो उन्होंने मेरी बात को रखी, तो उस चैनल ने उसको तुरंत भगाया वहाँ से और मेरी बात सुनी।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। हाँ।
लेकिन मैं कहूँगा इस तरह के लोग आएंगे, इस तरह की अभद्र भाषा का प्रयोग करेंगे। हमने गुलाम हैदर की बात रखी है, गुलाम हैदर की पक्ष की बात रखी है।
हाँ।
मैं गुलाम हैदर से कहीं दूर नहीं हूँ, मैं आज भी गुलाम हैदर के साथ हूँ और गुलाम हैदर के साथ ही रहूँगा।
हाँ। हम्म।
मैं किसी का समर्थन नहीं करता, मैंने एक इंसानियत का रखा है, एक इंसान का साथ दूंगा और दे रहा हूँ।
शांति। हम्म।
मैं मैंने उस, उस चैनल के माध्यम से मैं गुलाम हैदर का मैं आठ महीने से पक्ष रख रहा हूँ। अगर इस तरह से वीडियो हम किस लिए आते हैं, एक चार बच्चे हैं उसके, गुलाम हैदर के चार बच्चे हैं और हमने उसकी एक बात रखी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन मैं गुलाम हैदर एक गरीब इंसान एक है, हमने एक पिता का सम्मान रखा है, एक वो एक श्रमिक इंसान का रखा है, हमने एक, एक, एक गरीब की सहायता करने के लिए कोशिश की है सिर्फ।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अलावा हमारी जनता, भारत की जनता सब।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन जिस तरह से वो लोग ऐसे इस तरह के आएंगे, मैं मैं आपके चैनल के माध्यम से कहूँगा कि गुलाम हैदर ऐसे लोगों से आप वास्ता ना रखें, ऐसे लोगों को चैनल पे ना लाए, क्योंकि हमारा भी दिल टूटता है।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
अगर हमने आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं भारत के लोग, क्या आप चिल्ड्रन होम में जाएंगे?
हम्म।
ये एपी सिंह को पता है कानून क्या कहता है, मजिस्ट्रेट कहेगा दिखाओ, चलो ये किस तरीके से आई है।
हाँ।
क्या सबूत पेश करेगा?
जी।
अरे कुछ बातें होती है, ये लोगों को फड्डू बना रहा है, दुनिया को बता रहा मैं वकील हूँ वकील हूँ, सारे उल्टे केस लेता है, ठीक है, लेता भाई कानून का उसका वकील है, उसका काम है, लेकिन इस तरह का क्या उसको उसको पता मेरी हार होनी है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं तो कहता हूँ गुलाम हैदर भारत आ, तेरी जीत है, सबको पता है, भारत के लोगों को पता है, तेरे बच्चे मिलेंगे, हैं?
हम्म। हम्म।
ऐसे ऐसे मैडम बच्चों खेल नहीं होता कानून, कानून में ऐसी ऐसी धारा लिखी होती है, कानून में ऐसी बात लिखी है, एपी सिंह डरा हुआ है।
लेकिन गुलाम हैदर
का देखिए उनको, देखिए वो का चैनल है, वो किस तरह का भाषा हमारे देश के लिए दिखा रहे हैं, किस तरह से उसको दिखा रहे हैं।
हाँ। हाँ, हाँ।
मेरी बिल्कुल नाराजगी है और मैं गुलाम हैदर अगर ऐसी बात रखेगा, मैं गुलाम हैदर का पक्ष बिल्कुल नहीं रखूंगा।
हाँ।
मैंने इतनी लड़ाई लड़ी, मैंने एक सच्चे इंसान की आवाज़ उठा रहा हूँ, मैं किस लिए उठा रहा हूँ?
हम्म।
क्या हम, मैं अपने देश की इतनी, देखो चैनल वाले आपस में तू तड़ाक हो सकता है, एपी सिंह वहाँ का है, वो अनिल जो वहाँ का पाकिस्तान का वकील है, इनके हो सकते हैं, और आपस में दो देशों की बात है।
बिल्कुल। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
देखिए, लेकिन हम एक, हमने एक पिता, चार बच्चे जिसके हैं, उसकी पत्नी जुदा है, उसके बच्चे जुदा हैं, तो हमने अगर उसकी बात रख ली है तो उसको दिखाए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
मैं दिखा, मैं आपको एक जानकारी दूंगा, एपी सिंह ने माँ महिम राष्ट्रपति जी को, हमारी द्रौपदी मुर्मू जी को एक याचिका लगाई ए, सीमा हैदर की और चार बच्चों की नागरिकता के लिए, वो बिल्कुल रद्द हो गई थी।
हाँ। हाँ। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
मैं मैं आपको बताऊं, उसको नागरिकता नहीं मिल सकती, ना उसका, उसका पास का यहाँ का आधार कार्ड, ना पहचान पत्र या कोई ए, उनका कोई वीजा था, इलीगल रास्ते से आई। कोई भी दुनिया में किसी इलीगल रास्ते से जाता ना तो उसको जेल होती है, ठीक है, लेकिन ये उसको जेल हुई है, उसकी जमानत पे है वो।
हाँ। बिल्कुल।
वो अभी कहती थी मैं अयोध्या जा रही हूँ राम, ये ये वो अपने गांव से जहाँ पे रह रही है उससे बाहर नहीं जा सकती, क्योंकि जांच एजेंसी से उसने परमिशन लेनी पड़ेगी।
हाँ। बिल्कुल।
मैं आपको जानकारी दूं, और चारों बच्चों का एडमिशन नहीं हो सकता, ना उनका आधार कार्ड है, ना उनका कोई जन्म प्रमाण पत्र है, तो चारों बच्चों का भी भविष्य है।
हम्म।
लेकिन हम कहते हैं हमारे देश में किसी बच्चे का भविष्य खराब नहीं है।
हाँ, बिल्कुल।
हम आप बच्चे रह रहे हैं, पढ़ रहे, कह रहे स्कूल में एडमिशन, अरे वो कभी जिंदगी में नहीं हो पाएगा।
हाँ।
एपी सिंह कहता हूँ उनको जज बनाऊंगा, अरे भैया तू उसका आधार कार्ड तो बनवा के दिखा दे।
हाँ।
सुन लो, इतनी बड़ी बड़ी बातें ढींगे मारता है वो।
हम्म।
सुन लो मेरी बात, जिस तरह से वो जब मैं लाइव आया तो मैंने उनको कहा भी, वो बार बार मोटिन के हम हम सॉरी ये पाकिस्तान का तिरंगा, मैं गुजरात में बैठा हूँ और ये मैं पाकिस्तान का तिरंगा लेके बैठा हूँ और क्या है मैं भारत में लहरा के दिखाऊंगा।
हम्म। हाँ। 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 हम्म।
तेरी ताकत तेरी कैसे हो गई?
हाँ।
मैंने उसको लताड़ लगाई, मैं कहा इसको हटाओ डेबिट से, कौन ये हमारे?
हाँ। हाँ।
कहता है कि मैं, उसने एक शब्द भी कहा कि हम भारत पाकिस्तान का जो झंडा है हम भारत में लहरा सकते हैं।
हम्म। हाँ।
मुझसे पूछ रहा है, सूर्य वर्मा से पूछ रहा, सनातनी से।
हाँ। हाँ।
अबे मोर्टिन तेरे मच्छर जैसे तू, मैं बड़ा बुजुर्ग है, मैं सम्मान करता हूं आपका, लेकिन जिस तरह के भाषा का प्रयोग किया मैंने भी उसको करारा जवाब दिया।
हाँ। हाँ। हम्म। लेकिन जो मोर्टीन थे
मैं सीमा हैदर के साथ मैं कभी नहीं जाऊंगा, क्योंकि वो एक महिला छल कपटी चार, मैं उसके साथ नहीं जाऊंगा, क्योंकि पूरे भारत के लोग जानते हैं, हमारी जनता जानती है कि जिस तरह से वो अपने चार बच्चों को लेके पाकिस्तान से भारत में आई है, मैं उसके खिलाफ हूँ।
हाँ। हाँ।
मैं उसके खिलाफ क्यों हूँ?
हाँ।
मैं उसका दुश्मन नहीं हूँ।
हाँ।
वो अगर रह, रह रही है, अभी तक कुछ रह रही है, लेकिन कहता हूँ कि एक उसने एक पिता का बात पूरी आप, आप जानते हो 25 देशों में बात चलती है।
हाँ, बिल्कुल रह रही है। हाँ।
जब मैं वीडियो पे आया तो 23 कंट्री चल रही थी उस टाइम, तो मैं 23 कंट्रियों में दिखाया जा रहा था।
बिल्कुल।
मैंने उस बात को भी रखा कि मैं एक पिता का सम्मान आज भी रख रहा हूँ गुलाम हैदर का।
हाँ। हाँ।
क्यों?
लेकिन भारत का
मैं चारों बच्चों को मैं बहुत प्यार करता हूँ, ठीक है, मैं, मैं दिल से कहता हूँ, मैं उन चारों बच्चों को दिल से इतना प्यार करता हूँ कि उन बच्चे वो जहाँ भी हैं, चाहे वो कहीं भी रहें, छोटे छोटे बच्चे, तो वो बच-, बच्चों से तो क्या सभी सारी दुनिया प्यार करती है, और हमारे देश के सारे बच्चों से मैं प्यार करता हूँ, उन बच्चों से भी बहुत प्यार करता हूँ।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
और वो छोटे बच्चे हैं, नादान हैं, अंडर एज हैं, और ल-, उसने गाया, बड़ा अच्छा एक मैसेज दिया, ठीक है।
हम्म, हम्म।
लेकिन कुछ कानूनी प्रक्रिया होती है मैडम, ठीक है।
हाँ, हाँ, हाँ।
देखो संविधान जो है हमारा, उसमें कुछ कानूनी प्रक्रिया होती है, वो चाहे, अ, मैं कहता हूँ अगर उसको उनको नागरिकता बच्चों को मिल रही है, लेकिन वो एक गुलाम हैदर के बच्चे हैं। आप इस बात को लीजिए ना, अभी उसका तलाक नहीं हुआ, अभी वो भी, अभी भी वो उसकी पत्नी उसी के निकाह में है, और वो, वो भारत के नागरिक हैं, गुजरात से उसने उन्होंने अपना पूरा पता बताया है, और मैं इसकी जांच करवाने के लिए मैं, ए, रिपोर्ट भी लिखाऊंगा कि वो भारत को, उन्होंने खुद कहा है कि मैं भारत का हूँ, गुजरात से हूँ, और मैं वो उन्होंने हमारे भारत की, अ, भाषा में उन्होंने कई अपशब्द कहे, तो मैंने कहा अगर भारत में हो आप मुझे एड्रेस दो, कहाँ के रहने वाले, मैं आता हूँ वहाँ पे।
हाँ। नहीं ना। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हम्म।
तुम इस तरह से पाकिस्तान का झंडा देखिए, मैं पाकिस्तान के झंडे से मेरे कोई वो नहीं, भाई उनका देश है, उनका देश है, लहराए, हमारा देश है, हमारा तिरंगा, हमारी आन बान शान तिरंगा है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। हाँ।
हम तो हमारी भारत माता, हमारा संविधान, हम तो उसके लिए जिएंगे और उसी के लिए हमने मरना है।
हाँ, हाँ।
लेकिन जब हम डिबेट पे हमारे देश की बात चलेगी, हमारे देश की, मैंने अभी भी मैं क्या क्या था कि रात को 9 बजे के आसपास मैं घर पहुंचा, तो मैं कुछ अपना मोबाइल देख रहा था, तो मैंने एक वहाँ के जब, अ, पाकिस्तान का एक चैनल है, फियाद नाम से शायद था वो, तो मैं देख ज़्यादा नहीं, तो मैंने देखा कि एक मोटिन नाम का व्यक्ति भाई पाकिस्तान का अपना झंडा लेके, भाई उनका अपना देश है, और वो ऐसे ऐसे लहरा लहरा कर वो दिखाई, लेकिन वो हमारे भारत की जब मैं सुन रहा था तो मैं हमारे भारत की बहुत ही बुराई कर रहा था, तो मुझे वहाँ पे जाना पड़ा देखने, भाई कोई तो हमारा भारत का देखो देख बात, बात करेगा।
हाँ। हाँ। जी। हम्म, हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। बिल्कुल।
तो मैं गया तो उनसे बात हुई, बहुत अच्छा, मैं कहूँ वो चैनल अच्छा चैनल है, ठीक है, जो भी अपना दिखाते हैं। अरे हम एक बात करते हैं गुलाम हैदर के चार बच्चों की, उसकी पत्नी की बात करते हैं, लेकिन मैं भारत का अपमान नहीं सहूंगा, वो मैं उसके खिलाफ हूँ।
हाँ। हाँ। हम्म।
और मैं बहुत रात को मैं बहुत गुस्से में था इस बात के लिए, मेरे गला खराब था, मैं फिर भी गया कि हमारे देश के लिए झ-, दिखा रहा है, हमारे क्या नाम, उसने शब्द ऐसा बोल दिया कि हम यहाँ का तिरंगा, सॉरी, हम यहाँ का जो अपना पाकिस्तान का झंडा हम भारत में लहरा सकते हैं या नहीं लहरा सकते सूर्य जी?
हाँ। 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 हाँ।
अरे तुम मुझसे पूछ रहा है, उससे सूर्य वर्मा से पूछ रहा है, सच्चे सनातनी से कि झंडा लहराओगे?
हाँ। हाँ। हाँ।
औकात नहीं है। अपना अपना झंडा हमारा आन बान शान हमारा तिरंगा है, तुम्हारा पाकिस्तान का झंडा अपने लहराओ, हमें कोई ऐतराज नहीं है।
बिल्कुल। हाँ हाँ।
लेकिन वो मोर्टिन पोर्टिन जो भी था वो भारत में बैठकर और अपने हमारे ही देश का, अपने ही देश का अपमान कर रहा है। मैं कहता हूँ ऐसे ऐसे इंसान को चैनल पे ना लाए।
हाँ।
हम, मैं कहता हूँ ऐसे इंसान को चैनल पे लाए, और जिस चैनल पे मैं था उस उन्होंने मेरा सम्मान रखा, जिस चैनल पे था उन्होंने मेरा सम्मान रखा।
हाँ। हाँ।
और मेरा सूर्य वर्मा जी ये आए हैं और उनको डिबेट से बाहर किया गया।
हाँ।
मैं उस चैनल का सम्मान कर रहा हूँ, ठीक है। उन्होंने मेरी बात रखी, मेरी बात सुनी।
हम्म।
उसकी माँ बीमार है, अभी कल गया, उसकी माँ बहुत सख्त बीमार है, ठीक है।
हम्म ओके।
एक पिता वो घबराया है, वो कमज़ोर हो गया है।
हम्म हम्म
एक पिता क्या क्या कर सकता है, रो रहा है, रो रहा है मैडम कि चार बच्चों के लिए रो रहा है वो, क्या कर सकते हैं हम।
बिल्कुल। हम्म
हम भी कहते हैं भाई ना रोए, ठीक है।
हम्म।
उसकी माँ बीमार है, एक पत्नी उसका घर बेच के आ गई, एक पत्नी उसके बच्चों को लेके चली गई, एक उसकी पत्नी चली गई, तो इंसान क्या करेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
पूरी दुनिया रोई है उसके लिए। मैं कहता हूँ गुलाम हैदर सुन रहा है भाई, पूरी दुनिया रोई है तुम्हारे लिए, ठीक है। मैंने समर्थन रखा है, सूर्य वर्मा रखा है, और मैं हमेशा तेरे साथ हूँ भाई। और ये लड़ाई जारी रहेगी। अगर आप भारत आते हो, चारों बच्चों को आपकी गोद में खिला दूंगा, यहाँ देख लूंगा मैं एपी सिंह को भी, देख लूंगा मैं सचिन सीमा को भी।
हम्म हम्म हम्म।
अरे कुछ नहीं है यार, भारत आ, वेलकम है तेरा।
जी। बहुत बहुत।